हेलो दोस्तों, welcome to accounting seekho। दोस्तों आज की इस video में हम समझेंगे features of sole proprietorship. Sole proprietorship की क्या विशेषताएं होती हैं। इससे पहले की video में हम इसकी Meaning, डेफिनेशन के बारे में समझ चुके हैं। इस video में हम बस इसके फीचर्स के बारे में समझेंगे कि इसके क्या-क्या फीचर्स होते हैं। तो यहाँ पर टोटल टेन फीचर्स दिए हुए हैं, एक-एक करके हम इसको समझेंगे। sole proprietorship का सबसे पहला जो फीचर्स होता है वो है सिंगल ओनरशिप। अब हम जान चुके हैं कि sole proprietorship में एक अकेला व्यक्ति ही जो होता है वही सारी चीज़ों को मैनेज करता है। मतलब इस तरह के business का जो ओनर होता है वह सिंगल इंडिविजुअल एक व्यक्ति ही होता है। वही कैपिटल, असेट्स और इन सारी चीज़ों को अरेंज करता है और इन पर उसी एक पर्सन की ओनरशिप भी होती है, वही सबका अकेला अधिकारी होता है। तो इस तरह sole proprietorship में सिंगल ओनरशिप होती है। इसका दूसरा पॉइंट है फॉर्मेशन एंड क्लोजर। इस sole proprietorship business को शुरू करने और इसे बंद करने में किसी भी तरह की लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो इस तरह के business करने वाला व्यक्ति है वह जब चाहे अपने sole proprietorship business को स्टार्ट कर सकता है और जब चाहे वह उसे क्लोज भी कर सकता है। उसे किसी भी तरह के रूल्स, रेगुलेशन या किसी भी तरह की फॉर्मेलिटीज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। तीसरा पॉइंट है इंडिविजुअल रिस्क बियरिंग। अब चूंकि sole proprietorship business में एक सिंगल पर्सन ही उस business को चला रहा होता है तो वही business के सारे रिस्क को बियर करता है, उसे सहता है। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो अच्छी बात है, उसे उसका फ़ायदा मिलेगा, पर अगर किसी भी तरह से उसे लॉस हो गया है उसके business में तो इसका जो नुकसान होगा वह भी उसे ही सहना पड़ेगा, उसका रिस्क भी उसे ही उठाना पड़ेगा। इसका चौथा फीचर है वन मैन कंट्रोल। इसका मतलब यह हुआ कि एक ही पर्सन पूरी तरह से उस अपने business को चलाता है, उसे कंट्रोल करता है। मैनेजमेंट के भी जितने काम होते हैं वह सारे काम को वही एक पर्सन देखता है। इस तरह से सारे अधिकार और जिम्मेदारियां पूरी तरह से उसी के पास होती हैं, उस business के मालिक के पास होती हैं। बिना उसकी परमिशन के कोई भी पर्सन उस business एक्टिविटीज़ में इंटरफेयर नहीं कर सकता है। तो इस तरह यह sole proprietorship business one man control होता है, जिसे एक पर्सन कंट्रोल करता है सारी चीज़ों को। नेक्स्ट है अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़। एक सोल प्रोप्राइटर किसी से कोई सामान उधार में खरीदता है तो किसी भी तरह से उसे उसका पेमेंट करना ही पड़ता है। इस तरह जो पर्सन है वह अपने लॉस या कर्ज को चुकाने के लिए अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेच सकता है। इसकी अपने business के लिए लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है।
नेक्स्ट है ऑल प्रॉफिट टू ओनर। अब business से जितना भी प्रॉफिट होता है वह सारा प्रॉफिट उसी एक पर्सन का होता है, क्योंकि वही उसका एक मालिक है। तो जब उसको यह पता होता है कि सारा प्रॉफिट जो होगा वह उसी को मिलेगा, तो वह उस प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए, उसे और ज़्यादा करने के लिए ज़्यादा मेहनत भी करता है। वह ज़्यादा मेहनत करता है और चालाकी के साथ काम करता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वह प्रॉफिट कमा सके। नेक्स्ट है less legal formalities. Sole proprietorship business के लिए कोई भी सेपरेट लॉ नहीं बना हुआ है, ना ही इसे शुरू करने में कोई दिक्कत आती है। बस कभी-कभी कुछ फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करना होता है, कुछ ही business को बस लाइसेंस की ज़रूरत होती है, या यह भी कह सकते हैं कि उन्हें बस एक रजिस्ट्रेशन कराना होता है, बाकी और किसी तरह की किसी भी पेपर वर्क की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट है स्मॉल साइज़। यह जो sole proprietorship business होता है यह छोटे लेवल पर ही किया जाता है, क्योंकि सारा पैसा एक ही पर्सन को अरेंज करना होता है। अब चाहे उसे अपने कैपिटल लगानी पड़े या कहीं से लोन लेना पड़े, सारी चीज़ों को वही कंट्रोल करता है। तो इसीलिए यह स्मॉल लेवल पर ही किया जाता है ताकि उसे अच्छे से मैनेज किया जा सके। नेक्स्ट है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट का मतलब होता है business की सारी चीज़ों को, सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करना। तो sole proprietorship में वही एक पर्सन business की सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करता है कि फंड्स कहाँ से लेने हैं, सेल्स कैसे करनी है, कस्टमर को कैसे बनाएंगे, उनसे रिलेशन कैसे बिल्ड करना है, यह सारी चीज़ों को वही एक पर्सन मैनेज करता है। नेक्स्ट और लास्ट फीचर है इसका नो सेपरेट लीगल एंटिटी। जो सोल प्रोप्राइटर है, जो किसी business को चला रहा होता है, इसमें कोई सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है। लॉ की नज़र में वह सोल प्रोप्राइटर और उसका business एक ही है। उसके business में अगर कोई दिक्कत आती है, प्रोडक्ट की कोई कंप्लेन आती है, तो इन सब केसेस में वही सोल प्रोप्राइटर ही इसका ज़िम्मेदार होगा। तो दोस्तों बस आज की video में इतना ही। नेक्स्ट video में हम जानेंगे कि sole proprietorship business के क्या advantage और क्या इसके disadvantage होते हैं। तो business organisation की और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल में इसकी प्लेलिस्ट है, उसको जाकर देख सकते हैं। Thank you.